Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 english Arihant workbook का यूनिट 7 का Chapter 2 the scholar's mother tongue. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास workbook नहीं है तो मैंने workbook का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आपको 1 से लेके 5 तक सारे workbook मिल जाएंगे। आप अमेज़ोन से जाके इजीली ख़रीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। The scholar's mother tongue. Text based questions. Read the extracts given below and answer the following questions. ये जो नीचे वाला लाइन दिया गया है इसे आपको पढ़ना है और क्वेश्चन का आंसर देना है। The pandit could speak many languages fluently. पंडित जो है वो बहुत सारे लैंग्वेज फ्लुएंटली बोल सकता था, यानी कि इजीली बोल सकता था। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. वो इतना फ्लुएंटली बोलता था कि किसी को भी पता नहीं लगता था कि उसका मदर टंग क्या है, यानी कि उसकी जो मातृभाषा है वो क्या है। He challenged everybody at the court to name his mother tongue. उसने कोर्ट में चैलेंज किया हर किसी को कि उसका मदर टंग बताए। When every when everyone failed, the challenge was taken up by Birbal. जब हर कोई फेल हो गया तो ये चैलेंज बीरबल ने ले लिया। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन क्या है कि what were the what were the courtiers unable to guess. अब देखिए इस लाइन में कहा जा रहा है कि आखिर कोर्ट में क्या सभी कोई क्या गैस नहीं कर पा रहा था। तो आंसर लिखेंगे कि the pandit the pandit's mother tongue, उसके मदर टंग को। What did the pandit challenge the courtiers with. तो पंडित ने क्या चैलेंज किया कर्टियर में, ठीक है, तो क्या चैलेंज किया, to know his mother tongue, उसके मदर टंग को जानने के लिए, ठीक है, कि कोई भी उसका मदर टंग बता सके। Antonym of failed is, failed का एंटोमिन एंटोनिम बताना है, ठीक है, तो क्या होगा, सक्सीड, इसमें हम टिक लगाएंगे। इसके बाद है find the word in the passage which means the same as smooth. अब देखिए जिसका मीनिंग की सेम है, ठीक है, स्मूथ का, तो स्मूथ का क्या होगा, फ्लुएंट, इसमें टिक लगाएंगे। इसके बाद है the night Birbal went quietly to the pandit's room when he was asleep. तो देखिए रात में क्या हुआ कि बीरबल वो बहुत शांति से पंडित के रूम में गया जब वो सोया हुआ था।
He whispered into the pandit's ear and tickled it with a feather. तो उसने उसके कान में कुछ, कुछ बोला, धीरे से कुछ बोला और एक फैदर के साथ में उसे गुदगुदी लगाई। The pandit half awake cried out suddenly and shouted out words in his mother tongue. तो वो अचानक से उठा, मतलब बीच में ही वो गहरी नींद में सोया हुआ था, लेकिन वो अचानक उठा और चिल्लाने लगा। वैसे ही अचानक से उसका मदर टंग निकल गया। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन है कि what did Birbal do at night. तो बीरबल ने रात में क्या किया? तो Birbal went quietly to pandit's room. वो धीरे से शांति से पंडित के रूम में गया। How did Birbal disturb the pandit? तो पंडित को बीरबल ने कैसे डिस्टर्ब किया? By tickled it with a feather. तो उसने फैदर से उसे गुदगुदी लगाई। ठीक है, how did the pandit react? पंडित ने कैसा रिएक्ट किया? तो ही शाउटेड, उसने बहुत ज़ोर से चिल्लाया। Find the word in the passage which mean the, uh, same as murmured. अब देखिए इसका सेम जो होता है ना, जैसे कि, uh, मरमर्ड है, इसका सेम मीनिंग क्या होगा? विस्पर्ड। ठीक है, इसके बाद है find the synonym of screamed in the passage. अब देखिए इसका स्क्रीम्ड का जो है ना, इसका सिनोनिम बताना है, तो क्राइड, इसमें टिक लगाएँगे। अब देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि read the following sentences carefully. जो नीचे सेंटेंस दिया गया है उसे केयरफुली पढ़ना है। Some of the sentences are incorrect, कुछ सेंटेंस इनकरेक्ट है। Put a cross and tick, correct them and rewrite them in the space provided. Put a tick in, uh, front of the correct sentence. अब देखिए जो इनकरेक्ट है उसके सामने जो है क्रॉस का निशान दे देना है, ठीक है, और जो करेक्ट है उसमें सही का देना है, ठीक है, टिक करना है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि the learned pandit told the king and his courtiers that he had mastery over many different languages. तो इसमें टिक लगाना है, ठीक है। इसके बाद है the pandit was so fluently that no one could find out what his mother tongue is. ठीक है, पंडित बहुत फ्लुएंटली बोलता था, इससे किसी को भी पता नहीं लग पाता था कि उसका मदर टंग क्या है। टिक लगाएँगे, ठीक है। उसके बाद है Birbal, Birbal whisked into the pandit's nose and tickled it with a leaf. तो क्या होगा ये, ये इसमें क्रॉस लगाएँगे, ठीक है। इसमें कहा जा रहा है कि क्या बीरबल ने पंडित को जो है नोज़ में टिकल्ड किया था और गुदगुदी लगाया था और उसने लीफ से लगाया था, तो गलत है क्योंकि उसने फेदर का यूज़ किया था और कान में टिकल्ड किया था। ठीक है, तो इसमें हम क्रॉस करेंगे और इसे सही लिखना है तो क्या लिखना है, इसे आपको सही करके भी लिखना है। जो रॉन्ग है वो रॉन्ग यहाँ पे क्रॉस लगा देना है और जो सही है उसको आपको लिखना है। Birbal whisked into the pandit's nose and tickled it with a feather. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे नोज़ नहीं होगा, यहाँ पर ईयर होगा। पंडित के ईयर में वो उसने टिकल्ड किया था। ठीक है, तो हम यहाँ पे ईयर लिखेंगे। इसके बाद है Birbal inform the king how he had gone to the pandit's room to find the truth. ये सही है, बीरबल ने, बीरबल उसके रूम में गया, पंडित के रूम में पता लगाने के लिए। इसमें हम टिक लगाएंगे। इसके बाद है short answer type questions. Who took up the challenge and why. तो चैलेंज को किसने लिया और क्यों? तो Birbal took up the challenge because everyone failed. तो बीरबल ने चैलेंज लिया क्योंकि हर कोई फेल हो चुका था। In whose court was Birbal a courtier? तो अकबर्स कोर्ट। ठीक है, किसके कोर्ट में वो कर्टियर था? तो अकबर के कोर्ट में। ठीक है, उसके बाद है कि how did the pandits react when the truth was out. तो पंडित का रिएक्ट कैसा था जबकि सच्चाई बाहर आया तो? तो he was surprised, तो वो सरप्राइज्ड हो गया। How do people react in times of difficulty? The people speaks only in his mother tongue. इसमें कहा जाता है, कहा जा रहा है कि जब डिफ़िकल्टी जब आता है तो डिफ़िकल्ट टाइम में लोग कैसा रिएक्ट करते हैं, किस तरह से। तो लोग जो है ना उस समय अपना जो उसका मदर टंग होता है वो बाहर निकलता है। ठीक है, इसके बाद है long answer type questions. Do you think Birbal was clever man? If yes why. आपको क्या लगता है कि बीरबल जो है वो एक क्लेवर मैन था? तो अगर है तो कैसे, क्यों था? तो yes, he was a clever man because he he secretly find out pandit's mother tongue, क्योंकि उसने पंडित का मदर टंग बाहर निकाला था। ठीक है, पता लगाया था, ठीक है, मदर टंग के बारे में। इसके बाद है कि who visited the court of Akbar, what was, what was his special ability and what did he challenge the courtiers to.
तो इसमें कहा जा रहा है कि अकबर के कोर्ट में कौन आया था और उसका स्पेशल एबिलिटी क्या था और उसने सारे को क्या चैलेंज किया। तो ए लर्न पंडित, ठीक है, कौन आया? एक learn pandit. He had mastery over many different languages, उसने मास्टरी कर रखा था बहुत सारे लैंग्वेज में। He challenge the courtiers to find his mother tongue, और उसने कर्टियर्स को, अ, जो है ना चैलेंज किया कि उसके मदर टंग के बारे में बताए। Language based questions, circle the subject and underline the predicate in the following sentences. अब यहाँ पर आपको सर्कल करना है, ठीक है, सब्जेक्ट में, और अंडरलाइन करना है जो प्रेडिकेट है उसमें। तो ए लर्न पंडित, ये सब्जेक्ट है, इसमें हम सर्कल करेंगे, ठीक है, और ये है प्रेडिकेट, इसमें अंडरलाइन करेंगे। द पंडित, इसमें सर्कल करेंगे। Could speak many languages fluently, इसमें अंडरलाइन करेंगे। बीरबल, इसमें circle. Went quietly to the pandit's room when he was asleep, इसमें अंडरलाइन करेंगे। इसके बाद है read the following sentences and fill in the blanks with the correct preposition. The pandit had mastery over many different languages, इसमें हम ओवर लिखेंगे। He challenged everybody at the court to name his mother tongue. When everyone felt, Birbal took up the challenge. Birbal quietly went to the pandit's room at night. He whispered into the pandit's ear and tickled it with, with a feather. ठीक है, उसके बाद है ये सारा इसी तरह से बना लेना है। तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है workbook. तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.